हाल ही में आईएमडीबी ने 2022 की टॉप 10 फिल्मों की लिस्ट जारी की है। आपको बता दें कि ये सिलेक्शन पब्लिक के वोटों के आधार पर होता है, मतलब वो 10 फिल्में जिन्हें लोगों ने सबसे ज्यादा पसंद किया है। इस वीडियो में हम उन्हीं बेस्ट 10 फिल्मों की बात करेंगे। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। आईएमडीबी की टॉप 10 की लिस्ट में 10वें नंबर पर है फिल्म ट्रिपल सेवन चार्ली। ये कन्नड़ इंडस्ट्री की एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा फिल्म है। इसमें मुख्य भूमिका में रक्षित शेट्टी और एक लैब्राडोर कुत्ता चार्ली था। एक अकेला इंसान जिसका नाम धर्म है, जो एक फैक्ट्री में काम करता है, एक दिन उसे एक लावारिस कुत्ता चार्ली मिलता है, जिससे धर्म पीछा छुड़ाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन धीरे धीरे एक इंसान और एक कुत्ते में जबरदस्त लगाव हो जाता है कि धर्म उस कुत्ते के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार हो जाता है। इस फिल्म का बजट 20 करोड़ रुपए था और इस फिल्म की टोटल कमाई 105 करोड़ रुपए। जरूर देखिए फिल्म ट्रिपल सेवन चार्ली। नौवें नंबर पर है पोनियन सेल्वम। ये मणिरत्नम की तेलुगु इंडस्ट्री से हिस्टोरिकल एक्शन ड्रामा फिल्म है। ये कहानी है चोल वंश के राजाओं की। ये फिल्म तमिल भाषा के महाकाव्य पर बनी है। इसका बजट 250 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 500 करोड़ रुपए के आसपास कमाई की थी। ये फिल्म आप अमेजन प्राइम पर देख सकते हैं। आठवें नंबर पर सीता रामम फिल्म आती है। ये फिल्म भी तेलुगु की म्यूजिकल रोमांस फिल्म है। इस फिल्म की कहानी 1964 में सेट कश्मीर सीमा पर सेवा करने वाले एक अनाथ सेना अधिकारी लेफ्टिनेंट राम को सीता महालक्ष्मी से गुमनाम प्रेम पत्र मिलते हैं, जिसके बाद राम सीता को खोजने और अपने प्यार का प्रस्ताव रखने के मिशन पर हैं। ये फिल्म 30 करोड़ रुपए में बनी थी और 90 करोड़ की कमाई किया था। इस फिल्म को आप हॉटस्टार पर देख सकते हैं। सातवें नंबर पर फिल्म मेजर का नाम आता है। ये हिंदी और तेलुगु में बनी एक बायोग्राफी है। ये फिल्म 2008 के मुंबई हमले में शहीद हुए मेजर संदीप उन्नीकृष्णन की कहानी कहती है। इस फिल्म का बजट 32 करोड़ था और इसने कुल पैंसठ करोड़ की कमाई किया था। इस फिल्म को आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। छठवें नंबर पर आर माधवन की film Rocketry the Nambi effect का नाम आता है। ये फिल्म वैज्ञानिक नंबी नारायण जी के जीवन पर आधारित है। ये फिल्म 25 करोड़ रुपए में बनी थी और इसने कुल 50 करोड़ की कमाई किया था। इस फिल्म को आप बूट ऐप पर देख सकते हैं। इस फिल्म में शाहरुख खान का कैमियो भी है और आर माधवन की एक्टिंग की बहुत तारीफ हुई थी।
पांचवें नंबर पर कांतारा फिल्म आती है। ये भारतीय कन्नड़ भाषा की एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है। ये फिल्म 16 करोड़ के बजट में बनी थी और इस फिल्म ने 450 करोड़ रुपए कमाए थे। ये फिल्म केरल के एक गांव द्वारा अपनी जमीन को बचाने की जद्दोजहद पर आधारित है। ये फिल्म आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। चौथे नंबर पर कमल हसन की विक्रम फिल्म का नाम आता है। ये भी भारतीय तमिल भाषा की एक्शन थ्रिलर फिल्म है। ये फिल्म ड्रग सिंडिकेट को खत्म करने की कहानी पर आधारित है। इस फिल्म में मुख्य विलन विजय सेतुपति ने निभाया है। ये फिल्म 150 करोड़ रुपए में बनी थी और 450 करोड़ रुपए की कमाई किया है। इस फिल्म को हॉटस्टार पर देख सकते हैं। तीसरे नंबर पर रॉकिंग स्टार यश की फिल्म केजीएफ चैप्टर टू का नाम आता है। ये फिल्म भी भारतीय कन्नड़ भाषा की एक्शन फिल्म है। इसमें यश के साथ bollywood के एक्टर संजय दत्त ने भी काम किया है। इस फिल्म का बजट 100 करोड़ रुपए था और इसने 1200 करोड़ रुपए कमाए थे। इस फिल्म को अमेजन प्राइम पर देख सकते हैं। दूसरे नंबर पर bollywood की द कश्मीर फाइल्स का नाम आता है। ये फिल्म 1990 के दशक में कश्मीर से कश्मीरी हिंदुओं के पलायन पर केंद्रित है। इसमें पलायन और उससे जुड़ी घटनाओं को दर्शाया गया है। इस फिल्म में मिथुन चक्रवर्ती, अनुपम खेर, दर्शन कुमार मुख्य भूमिका में थे। इस फिल्म का बजट 25 करोड़ रुपए था और इस फिल्म ने 340 करोड़ रुपए कमाए थे। इस फिल्म को आप जी फाइव पर देख सकते हैं। 2022 की सबसे best film जो पहले नंबर पर है उसका नाम है राजमौली सर की आर आर आर. ये फिल्म भारतीय तेलुगु भाषा की महाकाव्य एक्शन ड्रामा फिल्म है। इस फिल्म में रामचरण, जूनियर एनटीआर, अजय देवगन, आलिया भट्ट मुख्य भूमिका में थे। ये फिल्म दो भारतीय क्रांतिकारी अल्लूरी सीताराम और कोमाराम भीम की दोस्ती और अंग्रेजों के खिलाफ आज़ादी के लड़ाई की कहानी कहती है। ये फिल्म 550 करोड़ रुपए में बनी थी और 1200 करोड़ रुपए की कमाई की थी। इस फिल्म की तारीफ भारत से लेकर विदेशों में भी होती है। तो ये थी IMDb की बेस्ट 10 फिल्में। आप comment करके बताइए कि इनमें से आपकी पसंदीदा फिल्म कौन सी है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए।